Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
बड़ा ही अच्छा दिन माना जाता है क्योंकि सर कांशीराम जी, मान्यवर साहब कांशीराम जी, ये जो मान्यवर जो शब्द है इसको जो साहब कांशीराम जी के विरोधी हैं वो वर का मतलब दूल्हे से लगाते हैं, माना हुआ दूल्हा। मतलब जो विरोधी लोग हैं वो शब्दों को कैसे तोड़ के बेइज्जती करते हैं हमारे महापुरुषों की कि वर को दूल्हा बना दिया। दरअसल वर का जो मतलब है पाली के अंदर वो श्रेष्ठ होता है, यानी जो सबसे अच्छा होता है उसको वर कहते हैं। जो पहले महिलाएं जिनको खुद अपना श्रेष्ठ व्यक्ति, श्रेष्ठ पति, श्रेष्ठ साथी चुनने का अधिकार था, हमारे समण संस्कृति में, समण संस्कृति में बुद्ध से पहले, बुद्ध के बाद, अशोक के समय, तो वो स्वयं वर करती थी, यानी कि सर्वश्रेष्ठ खुद चुनती थी उसको, स्वयं वर जीवन साथी। तो जो स्वयंवर बाद में शब्द पड़ा और वहीं से ये शब्द है मान्यवर, यानी जिसकी मान्यता सबसे श्रेष्ठ है, जो सबसे अच्छी मान्यता है, जिसको सबसे अच्छा माना गया है, उसको मान्यवर कहते हैं। तो मान्यवर साहब कांशीराम जी, और साहब जो शब्द है वो उर्दू का है, और कांशीराम जी जो शब्द है इसमें जो काशी वर्ड है ये काशी नहीं है, काशी है। काशी का मतलब है जो सबसे पहले कासाय वथ यानी वथु वस्त्र पहनते थे, कासाय कपड़े पहनते थे। और कासाय कपड़े पहनने वाले जो थे, जो काशी में पहने जिन्होंने बुद्ध ने सबसे पहले पहने, यानी जो हमारे भिक्खु थे उनके चीवर को काशी शब्द बोलते थे। तो कासाय यानी काशी में रहने वाले भिक्खु या जो काशी कपड़े पहनते हैं उनको काशी बुला करते थे, यानी भिक्खु हो गए। और राम का मतलब है जो रमण करते थे, जो धम्म में रत रहते थे, धम्म में रमण करते थे, रमते रहते थे धम्म के अंदर। और जो धम्म में हमेशा ऐसे ही बिहार के अंदर बहुत लोग रमते थे, राम बिहारी राम, भजन राम, हरि राम। ये राम का मतलब व्यक्तिवाचक नहीं है। जो लड़कियां, जो औरतें, जो महिलाएं रमती थी उनको रमणी बोलते थे, और जो पुरुष रमते थे उनको रमण बोलते थे। इसलिए रामायण जो शब्द है राम रमण, यानी कि जो रमता है, रमने वाला रमण, ये शब्द पाली के शब्द हैं। तो साहब कांशीराम का जो पूरा नाम है मान्यवर साहब कांशीराम, उसमें साहब उर्दू का है, मान्यवर पूरा पाली का है, और कांशीराम पूरा पाली का है। ये वो वाले राम नहीं है जो व्यक्तिवाचक है, ये वो राम है जो रमते थे और वो पूरे जीवन भर रम गए। रम क्या गए, भिक्खु बन गए। दरअसल भिक्खु बनने का जो पहला नियम है वो है आपको परिवाचक होना है, घर छोड़ना है। अगर आप घर नहीं छोड़ेंगे तो भिक्खु नहीं बन सकते, चाहे आपको धम्म का कितना ज्ञान है। भिक्खु बनने की पहली शर्त है परिवाजक होना। परिवाजक मतलब घूमते फिरते शांत रह के लोगों को सिखाना। ये परिवाजक अगर कोई नहीं होगा, ये परिवाजक की जो परंपरा है, ये पुरानी परंपरा है बुद्ध से पहले की भी, मगर बुद्ध ने इसको बड़ा स्ट्रॉन्ग किया और नियम बनाया कि जो व्यक्ति क्रांति करेगा और जो व्यक्ति लोगों का भला करेगा, जो व्यक्ति लोगों को सिखाएगा, जो व्यक्ति कल्याण करेगा, जो अपना भी कल्याण करेगा, जो धम्म को सीखेगा, धम्म को फैलाएगा और लोगों को जागृत करेगा, लोगों को जगाएगा, और जो जगन्नाथ होगा, जगन्नाथ का मतलब है जगाने वाला नाथ, जो जगन्नाथ होगा, ये साहब कांशीराम जगन्नाथ हैं, बुद्ध जगन्नाथ हैं, डॉक्टर Ambedkar जगन्नाथ हैं, पुरी में जो जगन्नाथ हैं वो बुद्ध को बोलते हैं। तो वो जो जगन्नाथ होगा उस, उसको घर छोड़ना होगा। तो घर छोड़ा, और घर छोड़ने के साथ साथ जीवन में सांसारिक जो वस्तुएं हैं, जो फिजिकल चीजें हैं, जो प्रमाद की वस्तुएं हैं, जो अय्यासी की वस्तुएं हैं, उन्हें भी छोड़ेगा। और इसके साथ साथ जीवन के चक्र को आगे नहीं चलाएगा, फिजिकल जीवन के चक्र को, तो शादी भी नहीं करेगा, यानी जीवन के चक्र में नहीं फंसेगा, जो गृहस्थी का, जो घर का, जो परिवार का चक्र है उसमें नहीं फंसेगा। तो उन्होंने शादी ना करने की भी प्रण किया, पूरे की पूरी जो पूरे पूरे नियम आते हैं उसके अंदर, प्रतिज्ञा की उन्होंने, और ये बाकायदा लिखित में की। इसके साथ उन्होंने एक प्रण और किया कि पैसे को हाथ नहीं लगाएंगे और जीवन भर संपत्ति नहीं बनाएंगे। ये भिक्खु की प्रक्रिया है। जो भिक्खु बनेगा, जो सिखाएगा, जो बुद्ध का सिपाही बनेगा, वो शादी नहीं करेगा, वो घर छोड़ेगा और वो पैसा नहीं लेगा। इसलिए बुद्ध की समय भी कोई पैसे नहीं ले देता था, जो सामान कहीं दान पुण्य मिलता था वो जमा हो जाता था एक साथ। वैसे ही साहब कांशीराम ने किया कि अगर कहीं से कोई थैली आई या कहीं किसी ने तोला या कुछ बोला तो उनके साथ ही रहते थे, वो साथ ही संभालते थे, वो पैसा नहीं लेते थे। उनके पास पैसा नहीं होता था, ना कोई बैंक अकाउंट, ना ही कोई जायदाद, ना संपत्ति, सब चीज के लिए उन्होंने मना कर दिया और उन्होंने व्यक्तिवाद छोड़ दिया। नाम तो नहीं अपना बदल पाए, क्योंकि अगर बुद्ध के समय तो क्या होता था कि उनके नाम भी बदल जाते थे, नाम खत्म कर देते थे बुद्ध, तो नाम भी खत्म और वेशभूषा भी खत्म, यानी कि जो वेशभूषा होती थी वो वेशभूषा भी खत्म की जाती थी, एक ही वेशभूषा रहेगी जीवन की। मगर साहब कांशीराम इतने, क्योंकि वो धम्म को नहीं पढ़ पाए, धम्म को नहीं देख पाए, शुरुआत उनकी जहां से हुई वहां से हुई, जो उन्हें हाथ में एनिहिलेशन cast की किताब मिली, और उन्होंने भिक्षु की तरह 24/7, 24 घंटे पूरी जिंदगी काम करने का प्रण लिया। और मुझे वो कहानियां याद हैं जब बताते थे कि एक बार वो किसी रात को कहीं से आए और उनके पास खाना नहीं था, जिसके वो साथ में सोए हुए थे, जिसके रूम में थे, उसने सुबह कहा कि साहब आप आए, आपने बता नहीं, मैं आपको खाना ले आता रेलवे स्टेशन जाके, तो आपने क्या खाया? तो उन्होंने कहा मैंने खा लिया। तो सूखी रोटी उन्होंने पानी में भिगो के खाई उस फ्लैट के अंदर। और वो कहानी तो सब जानते हैं कि उनके पास में 5 पैसे नहीं थे कि वो साइकिल का पंच लगवा सकें, तो पड़ोसी से उन्होंने लिए। ये जो सारे काम हैं ये भिक्षुओं के काम हैं, ये उनके काम हैं जिन्होंने एक डिटरमाइन, एक दृढ़ निश्चय कर लिया है कि हमको करना है तो करना है, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए।
उसके परिणाम आते हैं। वो जो परिणाम आते हैं बड़े सुखद होते हैं और सारी बातें बहुत अच्छी होती हैं और सारी बातें बहुत अच्छी चल रही हैं। मगर हर जो व्यक्ति होता है जो पूरा भिक्खु नहीं बनता, उसका पूरा काम नहीं होता। भिक्खु बनेगा तो पूरा काम होगा, क्योंकि भिक्खु के जो नियम है, भिक्खु के जो 227 और भिक्खुणी के 311 जो नियम है, वो बहुत शोध के बाद बुद्ध ने बनाए हैं, वो विनय पीटक में है। साहब Kanshiram के हाथ में विनय पीटक नहीं पड़ा होगा। अगर विनय पीटक पड़ जाता, क्योंकि ये तो नेचुरल निकल के आए जो उनके, जो उन्होंने नियम बनाए, और नेचुरल नियम यही बनते हैं। अगर विनय पीटक उनके हाथ लग जाता या कोई उन्हें बता देता, क्योंकि उन्होंने धम्म के मामले को साइड में उठा के रखा और उन्होंने राजनीति को प्रमुखता दी। दरअसल पूरे भारत में और दुनिया में उनको एक राजनीतिक के रूप में जाने जाते हैं। धम्म की तो उनकी जो आखिरी इच्छा थी वो भी पूरी नहीं हुई, जबकि वो छह करोड़ लोगों को धम्म में लाने के लिए उन्होंने कई बार घोषणा की और वो घोषणा घोषणा ही रह गई। उनके जो बाद में अनुयायी थे वो अनुयायी भी सारे के सारे निकम्मे लगे, क्योंकि कोई व्यक्ति, कोई भिक्खु, कोई बुद्ध अगर अपने जैसे लोगों को पैदा नहीं कर पाता है तो अधूरी क्रांति मानी जाती है। कोई यहाँ काम करे और काम करके खुद अच्छा काम करे और अपने जैसे लोगों को ना बना पाए, उस भिक्खु को बांझ भिक्खु बोलते हैं कि अगर और भिक्खु नहीं पैदा कर पाया, अपने जैसे व्यक्ति नहीं। साहब Kanshiram जी के चेले उन जैसे नहीं हुए। साहब Kanshiram जी के चेले थे, इतने उनमें दृढ़ निश्चय नहीं था, दिखावा छल कपट ज्यादा आ गया, क्योंकि राजनीति के अंदर तो ये चलता है। राजनीति तो इस सबका बहुत बड़ा घर है, इसलिए उससे बचना बड़ा मुश्किल है जो लोग राजनीति में जाते हैं, क्योंकि उन्होंने मास्टर चाबी को प्रमुखता दी और डॉक्टर Ambedkar की पूरी बात को उन्होंने इंप्लीमेंट नहीं किया। उन्होंने डॉक्टर Ambedkar की अधूरी बात को इंप्लीमेंट किया। डॉक्टर Ambedkar ने तो कहा था कि राजनीति तब सक्सेसफुल होती है जब आपकी संगति यानी संस्कृति दृढ़ होती है, जब आपका सामाजिक स्ट्रक्चर मजबूत होता है, जब सामाजिक काम तगड़ा होता है। तब उन्होंने जो सामाजिक काम शुरू किया वो बीच में अधूरा रह गया और वहां से राजनीति स्टार्ट हुई। अगर सामाजिक काम पूरा हो जाता और संघ बन जाता तो राजनीति तो पैरों की जूती है। रोज पार्टियां आती, रोज इलेक्शन होते और रोज जीतते, रोज जीतते, क्योंकि जिनके पास संघ होता है राजनीति उनके उल्टी जेब में रखी रहती है, उनकी पैंट की पीछे की जेब में रखी होती है। हाथ निकालो राजनीति में दो चार पांच दस बीस एमएलए एमपी जब चाहे जब बना दो। संघ को लोगों को इकट्ठा नहीं करना पड़ता। संघ में तो परमानेंट लोग इकट्ठे रहते हैं, मगर राजनीति में और संघ में टेम्परेरी लोग इकट्ठे रहते हैं, बदलते रहते हैं, कभी इस पार्टी में, कभी उस पार्टी में, कभी इस संगठन में, कभी उस संगठन में, मगर संघ तो एक ही होता है, तो संघ में नहीं जाते। ये जो संघ का कॉन्सेप्ट है ये साहब Kanshiram पूरी मेहनत के बावजूद भी बना नहीं पाए। और अंत में एक ये बुरा हो गया कि जो सारी चीजें उन्होंने बनाई वो सब व्यक्तिवाद में बदल गई और एक व्यक्ति को चली गई। ये व्यक्तिवाद में जाना बाबा साहब Ambedkar की उस नीति का पूरा पूरा विरोध था जिसमें बाबा साहब ने कहा कि हीरोशिप हमारे लिए आत्महत्या है, हमको हीरोशिप व्यक्तिवाद में हीरोशिप में नहीं जाना है, हीरोशिप में व्यक्तिवाद में जाने में हम खत्म हो जाएंगे। साहब Kanshiram ने वही लास्ट में करवाया या किया हम नहीं जानते, क्योंकि फोटो तो ये कहते हैं कि उन्होंने अपनी मर्जी से नहीं किया। मैंने उनको रोते हुए देखा है, जो ये मावलंकर हॉल जहाँ हमारी मीटिंग लगेगी उस हॉल में उनके आँसू पहुँचते हुए कुछ लोगों को उनके दाएँ बाएँ देखा है मैंने। इसका मतलब ये था कि शायद उनकी इच्छा नहीं रही, क्योंकि पहले से आदमी जो व्हील चेयर पर होता है, जब वो रोता है तो इसका मतलब उसके मन में कुछ ऐसी बात है जो उसकी इच्छा के विरुद्ध हो रही है। और जब हम उस आवाज़ का देखते हैं कि आवाज़ कैसी और कैसे हाथ काँप रहे हैं तो पता चलता है कि कोई बात ऐसी हो रही है जो मन में नहीं है और जो होनी चाहिए। इसलिए ज़्यादा हम उस बारे में नहीं कह सकते, क्योंकि जो आस पड़ोस में जो लोग हैं वो जाने, उनका काम जाने, मगर जो अधूरी क्रांति रह गई वो अधूरी क्रांति पूरी हो सकती है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि लोग तैयार हैं। उन्होंने जो लोगों को तैयार किया उनमें बहुत लोग अभी अच्छे हैं जो तैयार हैं, जिनमें राजनीति की गंध नहीं आई है, जिनमें पैसे की बू नहीं आई है, जिनमें व्यक्तिवाद की बू नहीं आई, जिनमें अभी भी संघवाद है। ऐसे लोगों को ढूंढना होगा, ऐसे लोगों को ढूंढकर उनको समण संघ के बारे में बताना होगा और बताना होगा उन्हें कि राजनीति उन लोगों की सफल होती है जिनकी जेब में संघ होता है। संघ जो राजनीति की मास्टर की है, इसलिए संघ जो सबसे पहले आता है तो फिर वो कोई चिंता की बात ऐसी नहीं है, वो सपने सारे के सारे पूरे हो सकते हैं, क्योंकि जो मेहनत हमारे महापुरुष करके जा रहे हैं वो बहुत अच्छी मेहनत है। साहब Kanshiram ने जितनी मेहनत की है वो उनके बलबूते के बाहर की मेहनत है। एक एक आदमी को पकड़ना, एक एक आदमी को ढूंढना, एक एक आदमी के पास तीन तीन बार जाना, अफसरों की गालियाँ खाना, उनकी जो बेइज्जती होती थी उस बेइज्जती को खाना, कितना उनकी मायूसी होती थी उस मायूसी को, और एक अकेले व्यक्ति पूरा कारवां खड़ा किया। वो सारा का सारा कारवां आज भी ऐसा का ऐसा ही रुका पड़ा है, कहीं नहीं गया। बशर्ते अच्छे लोग आए और अच्छे लोग आके उन लोगों से कहें, यकीन दिलाएँ, भरोसा दिलाएँ कि अब ऐसा नहीं होगा। तो समण संघ में वही सारी बातें हैं जो एक अच्छा व्यक्ति, जो एक अच्छा महापुरुष, जो अच्छी बातें सीखता है। अभी समण संघ में बहुत तेज़ी से बहुत सारे लोग दस्तक देने शुरू कर दिए। बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े अधिकारी, बड़े बड़े पदाधिकारी, बड़े बड़े राजनीतिक, बड़े बड़े सामाजिक नेता, बड़े बड़े सरकारी कर्मचारियों को नेता समण संघ की वीडियोस को और समण संघ के कॉन्सेप्ट को बहुत बारीकी से देख रहे हैं और वो ये जान रहे हैं कि क्या कारण है कि 10 महीने से लगातार या ढाई सौ तीन सौ लोग आ जाते हैं। 10 महीने से लगातार ढाई सौ तीन सौ लोग किसी पोर्टल पर नहीं आते, चाहे वो किसी राजनीतिक पार्टी का हो, चाहे किसी बहुत बड़े ऐसे संगठन का हो जो 30 साल से 20 साल से एस्टाब्लिश हो, कहीं नहीं आते। 20, 30, 40, 50 के बाद में टाइम टाइम फिक्स, क्योंकि उनके पास में बताने के लिए संगठन के अलावा कुछ है नहीं। और संगठन में क्या बात बताते हैं? संगठन में दो चार बातें बताते हैं जो मैं आपको अभी थोड़ी देर में लास्ट में बताने वाला हूं। क्योंकि ये जो बड़े बड़े लोग आ रहे हैं और जो दस्तक दे दे रहे हैं, इन बड़े बड़े लोगों के साथ में यहाँ आना सुखद है, अच्छी बात है, क्योंकि उनका विश्वास इसके अंदर हो रहा है। बहुत अच्छी बात है कि बड़े बड़े लोग आए, बड़े बड़े ज्ञानी आए, बड़े बड़े लोग आए, क्योंकि समण संघ तो सबका घर है, किसी को मना नहीं कर सकता, सबकी संपत्ति है। बड़े बड़े लोगों से मान है, सम्मान है, अभिमान है, अपमान है, सब कुछ उनके अंदर होता है, इसमें कोई शक नहीं है। और जितने बड़े बड़े लोग या जितने बड़े बड़े बुद्धिजीवी या राजनीतिक या जो बड़े बड़े लोग हैं, जिनको हम समाज में बड़े लोग हमारे होते हैं, उनके साथ में उनकी विचारधारा, एक व्यक्तिवाद भी आता है। वो ये कहते हैं कि जो वो कह रहे हैं वो ठीक है, जो उनका विचार है उसको सुनो और उसको जानो, उसको मानो। जो विचार वो लेके आए हैं वो अनमोल है, जो रिसर्च उन्होंने किया उसका जवाब नहीं है, और जो वो पढ़ के आ रहे हैं वो ऐसा कोई किसी ने पढ़ा नहीं, और जितने वो विद्वान है ऐसा तो कोई विद्वान नहीं, और जितने बड़े वो राजनीतिक नेता हैं ऐसी तो राजनीति कहीं है नहीं, जबकि रिजल्ट जीरो है। हमारे तो सत्तर साल से सारा का सारा जा चुका है। फिर भी बड़े लोगों का स्वागत हमें करना है क्योंकि वो हमारे समाज के लोग हैं, उनको आना चाहिए। पर विचारधारा तो संघ की चलेगी। व्यक्ति आए उनका स्वागत है, मगर संघ के ही विद्वान होगा, संघ ही अपनी विचारधारा चलाएगा, संघ की विचारधारा को उनको मानना होगा। संघ की विचारधारा में वो कोई चेंज करना चाहें तो उसका एजेंडा लेके आ सकते हैं, हाउस में पास करा लें, उनकी बात सही होगी, संघ मान लेगा। मगर संघ की विचारधारा तो वही है जब सारे लोग बैठते हैं और जब 50 परसेंट से ज्यादा लोग किसी बात को यस कर देते हैं तो वो संघादि संघादिशेष होता है। और ये संघादिशेष बहुत बड़ी चीज है। संघादिशेष वो चीज है जो 50 परसेंट बहुमत से पास करने के बाद जब लोकसभा के अंदर कोई कानून बनता है तो उसको बोलते हैं संघादिशेष पाली के अंदर, यानी संघ का आदेश, भारत गणराज्य संघ का आदेश, और वही भारत गणराज्य संघ का आदेश यहाँ चलता है। इसलिए किसी व्यक्ति का आदेश नहीं चल सकता, किसी विद्वान का आदेश नहीं चल सकता, किसी पैसे वाले का आदेश नहीं चल सकता, किसी बहुत बड़े सरकारी कर्मचारी के नेता का आदेश नहीं चल सकता, किसी राजनीति का आदेश नहीं चल सकता। उनको अपने आदेश चलाने हैं तो संघ में डालने होंगे। संघ अगर पास करेगा तो संघ का आदेश हो जाएगा, संघ आदेश होगा तब चलेगा। इसलिए ऐसे व्यक्ति जो भी आपको मिले, टकराएं, फोन करें, बात करें, उनसे नम्र शब्दों में कहें संघ का ही आदेश चलता है। अगर आपकी बात में दम है, अच्छा है, तो आपको संघ को फायदा पहुंचाना चाहिए, आपको बात कहनी चाहिए। मगर आप ये सोच के आ रहे हैं कि यहाँ संघ में आपका आदेश चले, आपकी बात चले, आपकी विद्या चले, तो संघ में इन चीजों की कहीं जगह नहीं है। संघ रुकेगा नहीं, संघ अपने ही गति से चलेगा। और संघ के अंदर बहुत सारी बातें नहीं है जो शायद आपको अच्छी ना लगे। वो बातें बहुत छोटी छोटी हैं, मगर आप उनको समझ लें तो अच्छा रहेगा। संघ के अंदर जाति की प्रैक्टिस करना या जाति का बर्ताव करना या जाति की बात करना या जाति का नाम लेना संघात में आता है। संघात में जाति की बात और जाति की प्रैक्टिस, जाति की ऊंच नीच संघ के बाहर टांग के आइए खूंटी पे, उसको दफन करके आइए, तो संघ में जाति की बात संघात के रूप में मानी जाती है। और संघ के अंदर कभी भी पैसा नहीं लिया जाता। संघ में पब्लिक कभी से पब्लिक से कभी संघ पैसा ना लिया है, ना कभी लेगा, ना पहले कभी लिया। और संघ का जो संस्थापक है वो हमारे महापुरुष, हमारे बुद्ध से पहले के दादा दादी, हमारे लोग हैं जिन्होंने प्रकृति से सिद्धांत लेकर संघ को स्थापित किया है। संघ उनकी पैदाइश है, संघ किसी व्यक्ति की पैदाइश नहीं है। और ये बात अच्छी तरह से जान लें कि संघ के अंदर नेता पैदा नहीं होता, संघ के अंदर संघ ही पैदा होता है और संघ ही कभी नेता नहीं होता। क्योंकि नेतृत्व करने के लिए यहाँ व्यक्तिवाद है ही नहीं, यहाँ तो संघवाद चलता है। इसलिए जब व्यक्तिवाद नहीं है तो नेतावाद भी नहीं है, तो नेता यहाँ पैदा ही नहीं होता, उसके पैदा होने का रास्ता ही बंद है, वो कहीं से पैदा ही नहीं हो सकता। इसलिए यहाँ नेता बनने के लिए मत आइए।
तो संघ में अहम और ईगो नहीं होता। ये ध्यान रखिए कि आपको यहाँ कोई कुर्सी मेज नहीं मिलने वाली है, ना मंच और माला मिलने वाली है, ना यहाँ कोई पद पोस्ट मिलने वाला है। संघ में तो सारे बराबर होते हैं, सब बराबर होते हैं, सब समान बैठते हैं। यहाँ तो भाषा भी समान होती है और खाना भी समान होता है। कोई कुछ भी बोल सकता है, सबको संघ की बात माननी होती है, संघ का विचार सबका विचार होता है। आप आप अपने विचार को डाल सकते हैं और सबका खाना सब साथ लाते हैं और मिलके खाते हैं। मिलके खाना खाना खा सकते हो तो आओ, आपका खाना बहुत अच्छा हो सकता है, मगर संघ में मिला के खाना पड़ेगा आपको। आपका खाना आपको मिले ना मिले, कभी आपको लगे कि ये तो हाइजीन खाना है, अनहाइजीन खाना है, आपको दिक्कत हो सकती है, तो समझ लें पहली बात। तो संघ के अंदर सब अपने पैसे से जाते हैं और कार में साथ बैठ के जाते हैं। हो सकता है आपको दिक्कत हो जाए क्योंकि आप बड़े लोग हैं, पीछे ही कार में अकेले चलते हैं, आगे ड्राइवर है और कार में तो चार लोग जाएँगे, बैठ के जाएँगे और अपना खर्चा देंगे, आपकी फ्री की कार में नहीं जाएँगे, अपना खर्चा देते हैं, पेट्रोल का और टोल का पैसा देते हैं। इस स्थिति के लिए आप तैयार रहें। कल को आपकी गाड़ी जाए, आप पीछे बैठे और आप अकेले भगे चले जाएँ और कहें कि तीन आदमियों को लेके मैं नहीं जाऊँगा और तीन आदमी खड़े होंगे तो लेके जाने पड़ेंगे आपको, चाहे कुछ हो जाए। साथ बैठने को तैयार है तो तो संघ है आपके लिए। तो यहाँ सारे ज़मीन पे बैठेंगे या सारे कुर्सी पे बैठेंगे? तो अगर ज़मीन है, ज़मीन पे बैठेंगे तो फिर आपके लिए कुर्सी नहीं आएगी। हाँ, आपकी कमर में दर्द है, आपकी टांग में दर्द है, आप मेडिकली अनफिट हैं या आप बहुत बूढ़े हो गए, आपके घुटने काम नहीं करते हैं, आपके लिए कुर्सी होगी, आप अपनी कुर्सी ला सकते हैं, मगर इस भावना के साथ कि आप फिजिकली चैलेंज हैं तब। मगर इस भावना के साथ अगर आप लाएँगे कि मैं तो कुर्सी पे बैठूँगा, अपनी कुर्सी लेके आऊँगा, तो ऐसे कुर्सी वाले लोग जिन्होंने कुर्सियाँ अलग अलग बिछा के अलग अलग लगाई हैं, उनकी कुर्सियाँ सबकी खत्म हो चुकी हैं। ये प्रकृति है, किसी को नहीं छोड़ती, यहाँ सब एक से एक नेस्ताबूद हो जाता है। इसलिए संघ के अंदर खाना अपना है, खर्चा अपना है, या कोई खर्चा किसी से लेता देता है नहीं। और संघ में सबकी चलती है, संघ में एक व्यक्ति की चलती नहीं। इसलिए आप ये सोच के मत आइए कि मेरी चलेगी, संघ में सबकी चलती है, क्योंकि संघवाद है। संघ के ये छोटे छोटे नियम हैं कि जब संघ में आप आओगे तो आपको सबसे गले मिलना पड़ेगा। आप अगर सब लोगों से गले मिल सकते हैं, कोई बदबूदार भी हो सकता है, कोई पसीने वाला भी हो सकता है, कोई बिना नहाया भी हो सकता है। अगर आपको लगता है कि आपका भाई गंदा है और आप गले नहीं मिलते तो सोच लीजिए, क्योंकि सबको गले मिलना पड़ेगा। और जब आप जाएँगे तो गले मिल के जाएँगे सबसे, नर नर से और नारी नारी से। ये पुराने नियम हैं जो चले आ रहे हैं और जो चल रहे हैं और जो लगातार आ रहे हैं और लगातार बढ़ रहे हैं। संघ की ये छोटी छोटी बातें हमें आपस में बहुत ही से जोड़ती हैं। और संघ में राजनीति नहीं है। कभी आप ये सोचें कि अब मैं संघ में आ गया तो राजनीति करूँगा, राजनीति के लिए आपको संघ से बाहर जाना पड़ेगा। राजनीति के लिए मनाही नहीं है। आप राजनीतिक आदमी होके भी संघ में रह सकते हैं, मगर संघ में ये नहीं कह सकते कि मैं राजनीति करूँगा तो मुझे आप अपना मत दीजिए। संघ क्या करता है क्या नहीं करता, ये संघ का फैसला है। जब कभी आएगा तब कभी संघ इसको अपने आप देख लेगा। इसमें कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि जो लोग चाहेंगे, जो बहुमत चाहेगा वही होगा। यहाँ व्यक्ति के कहने से कुछ होगा नहीं।
और संघ से आप कभी कुछ लेके जा नहीं सकते, क्योंकि संघ में देना है। आपको यहाँ ना पद है, ना पोस्ट है, ना प्रतिष्ठा, आपको जब जाना है आप जा सकते हैं, अकेले जाएँगे, और जब आना है यहाँ आ सकते हैं, मगर संघ में आते ही आप एक सेकंड के अंदर पूरी दुनिया से जुड़ जाते हैं। जैसे ही आप ये कहते हैं कि अब मैं संघ में हूं, अब मैं समण संघी हूं, पूरी दुनिया आपकी हो जाती है, क्योंकि एक सौ पैंसठ जिले और अट्ठारह राज्य और पांच विदेशी जो, जो देश हैं उसके अंदर संघ पहुंच चुका है। और छह महीने की देर है, छह महीने के अंदर पूरे देश को कवर कर लेगा, क्योंकि बहुत तेजी से लोगों को ये बात समझ में आ रही है कि हम तो पुराने समण संघी हैं, हमारे तो जीन में है और हमारे तो खून में है। और ये बात तो बच्चे बच्चे को समझ में आ रही है कि संघ जिसका होता है घर उसी का होता है, और जिसका घर होता है वो अपने घर का मालिक होता है। तो संघ हमारा सबसे बड़ा घर है। कहीं दुनिया में आपको शेल्टर नहीं मिलेगी, मगर यहाँ मिलेगी, क्योंकि संगठनों में शेल्टर नहीं मिलती। उनतीस लाख संगठन है। अगर हम बचने होते, अगर हमारे अधिकार बचने होते, तो हर तरह के संगठन हमारे पास हैं। जातियों के संगठन, सरकारी कर्मचारियों के संगठन, जो नेतागिरी है, जो राजनीति है उनके संगठन, जो लड़कों के दल बल पैंथर पार्टी है उनके संगठन हैं, जो धर्म के संगठन है वो हजारों संगठन बने हुए हैं, और जो सामाजिक संगठन है उनकी तो बाढ़ आई हुई है। ऐसे उनतीस लाख संगठन है, हर तरह की हर वैरायटी का संगठन है, छोटा क्या बड़ा का, गांव का क्या शहर का क्या मोहल्ले का, हर संगठन है। अगर इन संगठनों से हमारा बेड़ा पार होता तो अब तक उनतीस लाख बार बेड़ा पार हो गया होता। हर संगठन कम से कम एक बार तो हमारा कल्याण करता, तो उनतीस बार, उनतीस लाख बार हो गया होता। चार लाख तो एक्टिव है, मगर इन संगठनों को सारा पैसा और सब कुछ देने के बावजूद भी संगठनों के होते सोते हमारे सारे अधिकार चले गए। इसका मतलब संगठन हमारे काम के नहीं है, तो हमारे काम का संघ है। क्योंकि संघ जब था तो सम्राट अशोक जैसा महाभारत बनाने वाला राजा पैदा हो गया, और उस राजा के राज में ना जाति थी, ना पाति थी, ना भेद था, ना ना छोटा ना बड़ा, और सारे खुशहाल थे। हम ही पढ़ैया थे, हम ही लड़ैया थे और हम ही लिखैया थे। जो पत्थरों पर लिखने वाले वो लेखक भी हम थे, और पढ़ने वाले जो पाठक थे वो भी हम थे, और जो सिपाही थे वो भी हम थे, और राजा हमारा हम भी थे, हम राजा थे, और सेनापति हम थे, और किसान भी हम थे, और मजदूर भी हम थे, और इंडस्ट्रियलिस्ट भी हम थे, और विश्व गुरु बुद्ध भी हम थे। ये सारी की सारी कलाकारियां जो कला हैं उस समय हमारी थी जब राज हमारा था, और ये बहुत देर तक रहा। बस चार सौ पांच सौ साल जब से ये काल्पनिक कहानी आई है और जब से हमारे ब्रेन वॉश किए गए, हमारे बुद्ध के सिद्धांत को उल्टा किया गया है, तब से ये आफत आई है। तो बाबा साहब ने इसको ठीक कर दिया। बाबा साहब जब आए उस समय हम बिल्कुल जमीन पर पड़े हुए थे, और बाबा साहब ने हमको उठाया, और उठाने के बाद हमको आसमान पे बस थोड़ा ही तो हमें मिला था सहारा कि हमने बाबा साहब की उंगली पकड़ी और हम सीधे ऊपर छलांग लगा गए। ये छलांग बर्दाश्त नहीं हुई और होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि जो हमारे राइवल हैं, जो हमारे विरोधी हैं, जो हमारे अगेंस्ट में काम कर रहे हैं, वो क्यों चाहेंगे कि हम आगे बढ़ें? क्योंकि गंदे काम कौन करेगा? गंदे काम या तो हम करें या वो करें, किसी को तो करने पड़ेंगे। इस दुनिया में अगर रहेंगे तो गंदे काम भी रहेंगे, अच्छे भी रहेंगे। झगड़ा ये है कि गंदे काम कौन करेगा और अच्छे काम कौन करेगा। भाई हम तो अच्छे काम करेंगे, हमारे तो बाबा साहब ने बोल दिया, हमारे तो बुद्ध ने बोल दिया, हमारे तो सम्राट अशोक ने बोल दिया, हमारे तो पेरियार ने बोल दिया, हमारे तो ज्योतिबा फुले ने बोल दिया, और हमारे तो साहब कांशीराम ने बोल दिया कि अच्छे काम करने हैं।
मरना मंजूर है, मारना मंजूर है, खत्म होना मंजूर है, खत्म करना मंजूर है, शिकारी बनना मंजूर है, शिकार बनना मंजूर है, मगर गंदे काम नहीं करेंगे चाहे कुछ हो जाए। बस ये जिद है हमारी। इस जिद को पूरी करने के लिए ही सारी झगड़े और सारी मशक्कत सारी कायनात में चलते हैं, सारी दुनिया में चलते हैं कि इन गंदे कामों को कौन करेगा। तो जो पढ़ेगा, जो लिखेगा, जो इकट्ठा रहेगा, वो तो गंदे काम नहीं करेगा, और जो अकेला रहेगा, जो पढ़ेगा नहीं, जो लिखेगा नहीं, और जो बिल्कुल संगठन, जो संघ से अलग रहेगा, वो गंदे काम करेगा। क्योंकि ये नियम है, जिनका संग होता है उनकी सत्ता होती है, और जिनकी सत्ता होती है वो काम को चुनते हैं कि अच्छा काम कौन करेगा। और जिनका संग नहीं होता उनकी कभी जीवन में सत्ता नहीं आती, क्योंकि संगे सत्ती होती है। सत्ती का मतलब शक्ति, और शक्ति से सत्ती से ही सत्ता बना हुआ है, यानी संगे सत्ता, संग से ही सत्ता यानी शक्ति, ताकत मिलती है। तो जिसके पास संग होगा वो सत्ता ले जाएगा, वो ताकत ले जाएगा, और जिसके पास ताकत होगी वो कहेगा अच्छा काम मैं करूंगा और खराब काम कोई और करेगा। तो आपकी ताकत कितनी आप देखें, 120 करोड़ हैं हम, और 120 करोड़ की ताकत तो बहुत होती है भारत में। और जो ओबीसी हैं अगर उनको छोड़ दो, क्योंकि समर्थ तो वो भी हैं, नहीं समझते हैं, कोई बात नहीं, तो बाकी तो समझने को तैयार हैं। तो बाकियों में दिक्कत कहाँ आ रही है? इकट्ठे होने में दिक्कत कहाँ आ रही है? इकट्ठे होने में दिक्कत आ रही है जो आप इकट्ठे होने की फीस उनको दे रहे हो। ये जो फीस उनको देते हो कि आप इकट्ठे हो जाओ, आप संगठन चलाओ, जो आप बड़े घमंड से, बड़े अभिमान से, बड़े स्वाभिमान से और बड़ा सीना ऊंचा करके कहते हो कि मैंने आज पांच हजार की पर्ची कटवाई, मैंने आज दस हजार की पर्ची कटवाई, और बाबा साहब का चौदह तारीख को जन्मदिन है और ये ले जाओ बाबा साहब का नौछावर मेरे दस हजार और मेरे बीस हजार नौछावर है और ले जाओ। ये जो आप उनको फीस दे रहे हो, लगातार फीस दे रहे हो, ये फीस से वो लोग निकम्मे हो गए जो आपको इकट्ठा करते थे और जो हमारे लिए वेलफेयर के लिए आते थे। उनके घर चलने लगे इस फीस से, इस सामाजिक पैसे से, इस सामाजिक चंदे से, सा-, सामाजिक धंधे से, पैसे से धंधा चलने लगा और घर घर में उनतीस लाख धंधे खुल गए। हर व्यक्ति धंधे में लिप्त है, हर व्यक्ति चंदा ले रहा है और हर व्यक्ति अपना घर का खर्चा चला रहा है। चौदह अप्रैल की पर्चियां छप चुकी हैं चारों तरफ। तीन लोग तो मेरे पास आ गए, मैंने भगा दिए यहाँ से, भागो यहाँ से, पहले इकट्ठे हो तब आओ, पैसा देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब। तो बहादुरगढ़ वाले लोगों ने और कानपुर वाले लोगों ने और मुरादाबाद लोगों ने कहा पैसा क्यों देंगे, बाबा साहब का जन्मदिन मनाएंगे, खूब धूमधाम से मनाएंगे, <clears throat> इकट्ठे होकर मनाएंगे, एक साथ मनाएंगे, अपने घर से रोटी लाएंगे, अपने घर से झंडा लाएंगे, पैसे का क्या करना है बताओ, कहाँ जन्म, कहाँ मनाना जन्मदिन, और सारे जन्मदिन एक साथ मनाएंगे। तो तय हो गया पूरे भारत में कि बाबा साहब का जन्मदिन एक ही जगह मनेगा, एक ही जगह मनेगा और अपनी रोटी अपने पराठे लेके आएंगे। बस इसी पर टिके रहना है कि इस बार पैसा नहीं देंगे, इस बार तो जन्मदिन मनाएंगे। हर बार पैसा देते थे, जन्मदिन नहीं मनाते थे, इस बार पैसा देंगे, जन्मदिन मनाएंगे। और ये जो हमारे लोग मायूस हुए हैं ना पूरे दुनिया के और देश के अंदर, जो अभी पिछले दस दिनों से जो मायूसी चल रही है, खासतौर से दस तारीख से मायूसी है, इस मायूसी को दूर करेंगे हम, इस निराशा को दूर करेंगे। इकट्ठे हो गए, इकट्ठे होने से बड़ी से बड़ी निराशा भी खत्म हो जाती है। तो बाबा साहब का जन्मदिन हम जो मनाएंगे वो उल्लास से मनाएंगे, अपने बच्चों की उदासी और निराशा को खत्म करने के लिए तो हम एक साथ इकट्ठे होंगे।
और हम किसी नेता की नहीं सुनेंगे इस बार। इसलिए सबको अपनी रोटियाँ लेकर एक साथ इकट्ठा होना है और इसकी कैंपेन में जाना है, इसके प्रचार में जाना है कि इस बार पैसा नहीं, इस बार बाबा साहब के जन्मदिन पर सब इकट्ठे होंगे और ताकत बनाएँगे और ताकत बना के बच्चों की निराशा दूरी करेंगे और बच्चों की आशा जगाएँगे और हम दुनिया को बताएँगे कि हम इकट्ठे हैं। ये काम चौदह अप्रैल पे कसम के साथ होना है, दृढ़ निश्चय के साथ होना है, डिटर्मिनेशन के साथ होना है, ये प्रतिज्ञा के साथ होना है कि हर शहर में हर व्यक्ति इकट्ठा होगा और अपनी रोटी लेके आएगा और, और संगठनों को पैसे नहीं देगा। इन संगठनों को खत्म करेंगे तो ये सारे संगठन एक होंगे और इनकी रसीद कटवाते रहेंगे, इनके पैसे देते रहेंगे तो ये ज़िंदगी में एक नहीं होंगे, ये होने नहीं देंगे। यही राजनीतिक पार्टियों का हाल है। हर राजनीतिक पार्टी के लोगों को पता है कि अगर 600 राजनीतिक पार्टी है, 6000 राजनीतिक पार्टी है, छह छह लाख राजनीतिक पार्टी है, तो क्या छह लाख मुख्यमंत्री थोड़ी बनेंगे, क्या छह हज़ार थोड़ी बनेंगे, क्या छह सौ थोड़ी बनेंगे? बनेगा तो एक ही है। तो बाकी कोई उपमत उप मुख्यमंत्री बन जाता, कैबिनेट मंत्री बन जाता, एमएलए बन जाता, कहीं कुछ मेंबर बन जाता, मगर सब्र नहीं है, सब्र नहीं है क्योंकि सारे बेसब्र और सारे बेवकूफी जैसी हरकत कर रहे हैं। सबको मुख्यमंत्री बनना है भाई और हम सबका बेड़ा गर्क करना है। तो वो मुख्यमंत्री बने ना बने, वो मंत्री बने ना बने, मगर उन्होंने हमारी बाट लगा दी, हमारा हमारा बेड़ा गर्क कर दिया, हमारे सारे अरमान तोड़ दिए, हमारे सारे अधिकार चले गए। सत्तर साल से सारे अधिकार हमारे जा चुके हैं और कोई अधिकार हमारा बचा नहीं है और कोई कुछ नहीं कर पा रहा है। तो करेगा कौन? हमें ही करना पड़ेगा। वो नहीं आने वाले, उनसे नहीं होने वाला। अगर उनसे होता तो सत्तर साल में सत्तर बार हो गया, उनतीस लाख बार हो गया होता, नहीं हो सकता उनसे। ये बात अच्छी तरह से समझ लीजिए। इसलिए समण संघ में बहुत पहले से मेहनत करनी पड़ी। सबसे पहले संगठनों के पास गए, संगठनों से कहा इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, उनका मेला लगाया, उनको बुलाया, उनको खिलाया, उनको पिलाया, पैसा इकट्ठा किया, खर्च किया, समाज की दुहाई दी, उनके आगे रोए, उनके हाथ पैर जोड़े, उनको कहा भाई नेता तुम ही रहोगे, सारे सारे तुम ही नेता रहोगे, बस इकट्ठे हो जाओ। तो कहने लगे इकट्ठे होने का तो बात बहुत अच्छी है, मगर नेता कौन रहेगा आप बताओ। अरे भाई हम कैसे बताएँ नेता कौन रहेगा, आप डिसाइड कर लो आप में से नेता कौन रहेगा। उनसे इतना काम भी नहीं हुआ कि वो खुद अपना नेता डिसाइड कर लेते सारे लोग। तो हमको समझ में आ गया भाई ये इकट्ठे नहीं होंगे, इनको तो पहले नेता बनना है बाद में समाज है, पहले इनको मुख्यमंत्री बनना है बाद में समाज है, ये किसी काम के नहीं है। तब हमने खुद इकट्ठा होने का सोचा, मगर हमने उनको मना नहीं किया क्योंकि नेता तो हमारे वही लोग रहेंगे, हमको नेता तो है नहीं, राजनीति हम कोई करते नहीं, समण संघ कोई राजनीति करता नहीं, नेता वही रहेंगे, बनो नेता हमारे। तो हम खुद भी इकट्ठे हो रहे हैं, उनको भी बोल रहे हैं आप भी वही इकट्ठे हो जाओ, और हम खुद भी इकट्ठे हो रहे हैं। तो देखा यह गया कि इकट्ठा होने के लिए तो बहुत लोग तैयार हैं, हजारों लाखों लोग तैयार हैं। यहाँ जरा सा पोर्टल पे आए क्या कि यहाँ तो लाइन लग गई, लाइन लग गई, हम भी, हम भी, हम भी, हम भी, और अभी तो हम ज्यादा कहीं पहुँचे नहीं। अभी तो ना पोस्टर है हमारे पास, ना हैंड बिल है, ना हमारे पास बिल्ला है, ना कुछ है, बस क्या चलता है, दो चार वीडियो चलती है, दो चार पोस्ट चलती है, जूम पे होती है। तब एक सौ पैंसठ जिले और अट्ठारह स्टेट में पहुँच गए हम। दस महीने के अंदर दुनिया का चमत्कार है कि एक सौ पैंसठ जिले और अट्ठारह स्टेट्स के अंदर हम पहुँच गए हैं और लगातार कार्यक्रम हो रहे हैं। कल दस मीटिंग लगी है, दस मीटिंग और बिना पैसे की मीटिंग, एक पैसा नहीं लेते हम, फिर भी मीटिंग मीटिंग लगी है।
ये सारा का सारा काम इसलिए हो रहा है कि सबकी जुड़ने की इच्छा है, सब जुड़ना चाहते हैं, सब परेशान हैं और परेशानी का हल एक ही है, जुड़ेंगे तो जीतेंगे और नहीं जुड़ेंगे तो पिटेंगे और रोज पिटेंगे, रोज पिटेंगे, क्योंकि जो जानवर जंगल में अकेला घूमता है वो रोज पिटता है, रोज उसका शिकार होता है, रोज उसको जान बचानी पड़ती है। बस जब तक जान बच रही है बचे, जिस दिन उसको कोई जानवर दबोच लेता है वो मर जाता है। मगर जो झुंड में रहते हैं जानवर, वो नहीं दौड़ते, वो दौड़ाते हैं, वो शिकार नहीं होते, वो शिकारी हो जाते हैं। चाहे उनके पास में शेर जैसे पंजे हो या ना हो, चाहे कुत्तों का भी झुंड हो, वो भी शेर का शिकार कर लेते हैं, क्योंकि संघ में तो शक्ति है। तो कुत्ते भी जानते हैं कि संघ में शक्ति है, पर शेर नहीं जानते। इसलिए जब कभी शेर अकेला घूमता है जंगल में तो कुत्ते फाड़ देते हैं। और कहीं शेरों को ये समझ में आ जाए कि संगे शक्ति है तो शेरों को झुंड को देखो। जब शेरों का झुंड जंगल में चलता है तो जो हाथियों का झुंड है और जो जानवरों का झुंड है, जो गाय भैंस का झुंड है, जो हिरण का झुंड है, वो सब भाग जाते हैं। कोई जानवर नहीं रुकता शेरों के झुंड के आगे। तो ये डिसाइड कर लो कि आप शेर हैं तो झुंड कहाँ है आपका, और अगर अकेले घूम रहे हैं आप तो फिर आपका शिकार तय है। और अगर आप झुंड में हैं और एक साथ हैं तो फिर आप शिकारी हैं, ये आप तय है। और जो शेर शिकार करते हैं वो जंगल के राजा होते हैं, और जंगल उनके बाप का और उनके दादा का और उनके महा महापुरुषों का होता है। तय आपको करना है। इसलिए अगर जंगल का राजा बनना है, इस पूरे जो लोगों का जंगल है इसका राजा बनना है और शेर की तरह जीना है और झुंड में जीना है, तो अपने झुंड जितनी जल्दी बना सकते हो उतनी जल्दी बना लो। समय नहीं है, काली घटाएँ आ रही हैं, बारिश तगड़ी होने वाली है। अगर बाढ़ आ गई तो बह जाओगे, ना फिर शेर बचे, ना झुंड बचे, ना जंगल बचे, सब बह जाएँगे, दफन हो जाएँगे, कोई नहीं बचेगा। करते रहना फिर जीवन भर मजदूरी, और याद करते रहना बाबा साहब को, और याद करते रहना कि हमारे पास समय था और हम इकट्ठे नहीं हुए। इसलिए जिद्द हमारी जुड़ने की है, जिद्द हमारी जुड़ने की है। जुड़ेंगे जी जीतेंगे, जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां जीते हैं, जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं, और जो जो नहीं जुड़े हैं वो सब आपको पता है कि उनका क्या हो रहा है। धन्यवाद।
सर अभी आपने एक बहुत अच्छी बात कही थी कि हमारा शुरू से ये चल रहा है सब समण संघ था, संघ में रहते थे हम लोग और सम्राट अशोक का भी राज था। तो मेरे माइंड में ना सर बहुत दिन से एक क्वेश्चन आ रहा है, आप इसको नेगेटिविटी में नहीं लेना, मेरी जिज्ञासा है ये। जब हम इतने शक्तिशाली थे, इतने पावर में थे, इतने सब कुछ हमारे हाथ में था, उसके बावजूद हम लोगों की स्थिति आ गई, तो फिर आई किसकी वजह से थी, क्या कारण रहा सर?
संग टूटने की वजह सर, जिसके संग टूट जाते हैं वो धीरे धीरे कमजोर हो जाते हैं। उनकी एजुकेशन, उनकी, उनके हुनर, उनका पैसा, उनका शरीर सब चला जाता है। संग में शक्ति होती है सर। आप अनपढ़ हैं मगर आप इकट्ठे रहेंगे, ताकतवर रहेंगे। जानवर तो कुछ नहीं होते, जानवर में तो कोई सहज ज्ञान होता है, फिर भी वो इकट्ठे रहते हैं, ताकतवर रहते हैं। तो जिनका संग टूट जाता है उनका सब चला जाता है, जिनका संग होता है उनके पास सब आ जाता है। उसका उदाहरण देखिए कि जो हरियाणा के अंदर जाट हैं वो अलग अलग रहते थे तो उनके पास खाने को भी नहीं होता था।
जो सर छोटू राम है, जो छोटू राम थे, उन्होंने एलएलबी की और उन्होंने जाटों को कहना शुरू किया, अरे जाटों इकट्ठे हो जाओ, नहीं मारे जाओगे। जाटों ने उनकी बात को पकड़ लिया, वो इकट्ठे हो गए, उन्होंने सत्ता बना ली, वो पढ़ने लगे, सारी जमीनें उनके पास आ गई, उनके खेतों में पानी आ गया, पैसा आ गया, फिर उन्होंने सत्ता बनाई और अब उनकी सत्ता चली गई है, फिर भी वहां जाटों की चलती है। हरियाणा के अंदर आज जाटों की सत्ता नहीं है, मगर जाट जो कहते हैं नियम वही पास होता है।
जी सर, जी सर, जय भीम।
जी thank you sir.
बहुत बढ़िया सर आपका चला सर, बहुत अच्छा लगा सर। मैं तो पहली बार सर जुड़ा था, दूसरी बार जुड़ा हूँ। मैं भदोही से हूँ, मेरा नाम राजेश कौशल है। अभी जो सर, सर बात आपने किया कि आप लोग इकट्ठा हो जाए नहीं मारे जाएंगे, बात सही है। अभी अभी
राजेश जी अपना वीडियो ऑन कर लीजिए, वीडियो ऑन करिए अपना।
अगर सर देखा जाए तो यूपी में चुनाव हुआ और हमें रिजल्ट भी मिला कि हम लोग इकट्ठा नहीं थे, उसी को जो रिजल्ट हमें क्या मिला कि मुझे हार, सब लोग इकट्ठा नहीं हो पाए। तो आपका जो बहुत अच्छा है, और ज्यादा से ज्यादा सब लोग जोड़े, इकट्ठा करें। कल कम से कम पांच लोगों को मैं भी इसमें एडवांस करूंगा।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। sanghaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu, sadhu.